चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, और जो कि टॉप थर्टी क्वेश्चन का है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न, और उससे पहले आपके लिए छोटा सा काम है, इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न। देखिए आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। तो पहला प्रश्न कहता क्या है, देखिए पहला प्रश्न कहने की क्या कोशिश करता है देख लेते हैं। कहता है एक निश्चित वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर निवेश की गई धनराशि का मिश्र धन चार वर्ष में सात सौ उनतीस रुपये, ध्यान रखना यहाँ पर चार वर्षों का मिश्र धन कितना हो जाता है, दिया गया है सात सौ उनतीस, और यहाँ सात वर्षों में तेरह सौ इकतीस रुपये हो जाता है। सात वर्षों में कितना हो जाता है, तेरह सौ इकतीस रुपये हो जाता है। कंफर्म। अब अच्छे से देखिए यहाँ पर ये आपसे कहता है जबकि ब्याज की गणना वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज के आधार पर की जाती है तो वार्षिक ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। कैसे निकालना है, आ जाइए मेरे साथ। मुझे एक बात बताइए, यहाँ पर ये हमारा चार साल का मिश्रधन है, ये हमारा सात साल का मिश्रधन है। मैं आपको क्लियर करा दूं, मिश्रधन का मतलब होता है इसमें, इसमें चार साल की साधारण ब्याज तथा मूलधन इंक्लूड होगा। इसमें सात साल की साधारण ब्याज तथा मूलधन इंक्लूड होगा। कंफर्म। मुझे एक बात बताइए, यहाँ पर अगर मैं एक बात आपसे पूछना चाहूँ, यहाँ मूलधन तो कॉमन है ना, यानी कि ब्याज के ऊपर ब्याज मिल रही है और तभी तो रेट निकलती है। तो मैं ये कह सकता हूँ जब भी आपको कोई दो मिश्रधन दिए जाए तो उनके बीच आप समय का फ़र्क देख लेना कि कितने समय का फ़र्क है। आपने कहा तीन साल का, तीन वर्ष का। अगर तीन वर्ष का है और आपको डाटा एक वर्ष में पहुंचाना है, क्योंकि यहाँ पर आपको दर निकालनी है वार्षिक, वार्षिक का मतलब होता है एक साल का अंतर, तो आपको तीन साल से एक साल में चेंज करना है। तो इसी को तो कहते हैं एक बट्टे तीन करनी। क्या कहते हैं, एक बट्टे तीन को क्यूब रूट, आपको क्यूब रूट कर देना है, क्यूब रूट कर देना है। जैसे ही आप क्यूब रूट करेंगे तो सात सौ उनतीस का क्यूब रूट क्या होता है, आप बोलेंगे मुझसे, ये होता है नौ की पावर तीन, घात से करनी कट जाएगी, फाइनली नौ बचेगा। ये होता है ग्यारह की पावर तीन, घात से करनी कट जाएगी, फाइनली बचेगा ग्यारह। मुझे एक बात बता पा रहे हैं आप लोग कि यहाँ पर आप देखिए ये आ जाएगा एक साल का डाटा, यानी कि अगर आपका धन नौ यूनिट था अब हो गया है ग्यारह, कितना मिल रहा है आपको? आपने कहा दो यूनिट आपको मिल रहा है ब्याज के तौर पर, किस पर? नौ पर इंटू हंड्रेड, दो सौ बट्टे नौ, जो कि आएगा बाईस पॉइंट दो दो प्रतिशत, जो कि ऑप्शन नंबर आपको दिखाई दे रहा है सेकंड। चलिए दूसरे प्रश्न में चलते हैं, और दूसरा प्रश्न क्या कहने की कोशिश करता है, रुक जाइए इसको रफ करते हैं पहले।
तो दो क्या कहने की कोशिश करता है, कहता है कि दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात दो है, तो दो संख्याओं में पहली संख्या ए, दूसरी संख्या बी, और इन दोनों के बीच में जो अनुपात है तीन अनुपात दो है। और आगे बोलता क्या है, यदि पहली और दूसरी संख्या से क्रम से आठ और छः घटाया जाता है, यानी कि पहली संख्या से घटाया जाता है आपने कहा आठ, दूसरी संख्या से घटाया जाता है आपने कहा छः, तो अनुपात बन जाता है नया आठ अनुपात पाँच। क्या बन जाता है, आठ अनुपात पाँच। अब आपको करना क्या है, क्रॉस प्रोडक्ट मेथड लगा दीजिए, बहुत इजी पड़ता है। क्या करना है, पाँच तिया पंद्रह, आठ दूनी सोलह, सोलह में से पंद्रह गए, एक का फर्क ऊपर, काम खत्म। नीचे देखिए आप लोग, आठ छः अड़तालीस, आठ पंच चालीस, अड़तालीस में से चालीस गए, नीचे आठ का फर्क, एक की वैल्यू यानी कि एक के पहाड़े में आठ कितने बार आता है, आपने कहा आठ बार आता है, यही पुटिंग वैल्यू आ गई, रख दीजिए आठ यहाँ पर, आठ यहाँ पर, कंफर्म। आठ तिया चौबीस, आठ दूनी सोलह, तो अभिष्ट आंसर आ गए चौबीस और सोलह, तो पहली संख्या चौबीस है, दूसरी सोलह हो गया। तीसरा क्वेश्चन करते हैं, चलिए आइए मेरे साथ तीसरा क्वेश्चन करने के लिए। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड और आपकी स्क्रीन पर आ रहा है क्वेश्चन नंबर थर्ड, आप देखिए अच्छे से, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। कहता क्या है, चार अंकों की, कहता क्या है, चार अंकों की वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे दो तीन पाँच से विभाजित करने पर प्रत्येक स्थिति में भाई साहब एक ही बचता है। अब देखिए ऑप्शन लिख देता हूं पहले तो आपके सामने, एक जीरो नौ एक, एक जीरो दो एक, एक जीरो जीरो एक, एक जीरो चार एक। अब क्वेश्चन की डिमांड ये है, अच्छे से सुनिएगा, चार अंकों की वह छोटी से छोटी संख्या, मान ली कि भैया चार अंकों की वह छोटी से छोटी संख्या एक्स है, जिसे दो तीन पाँच से विभाजित करने पर प्रत्येक स्थिति में शेषफल बचता है एक। शेषफल का मतलब क्या होता है, शेषफल का मतलब ये होता है, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे चौबीस में मैंने पाँच का भाग दिया तो पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तीन पंद्रह, पाँच चौक बीस, बचे कितने, आपने मुझसे कहा चार बचे, तो आप मुझे बताइए क्या चौबीस में से मैं चार घटा दूं, बचेंगे कितने, बीस बचेंगे, तो इस बीस से तो पाँच कट जाएगा ना। कहने का मतलब ये होता है अगर शेषफल बचता है क्यों ना उस संख्या में से घटा दिया जाए, संख्या फिर डिविजिबिलिटी प्राप्त कर लेगी। कहने का मतलब x में से जो शेषफल बच रहा है एक, उसको मैं घटा दूं तो ये संख्या कट जाएगी दो तीन पाँच से। बात क्लियर है कि नहीं, किससे कट जाएगी, दो तीन पाँच से। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं, x में से एक घटाकर जो भी संख्या बनेगी वह दो तीन पाँच से विभाजित होगी। आपने कहा हाँ ठीक है, बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप तो।
चलिए तो मुझे एक बात बताइए, फिर आप ये कह सकते हैं ना कि अगर मैं ये बोलूं कि इनमें से एक एक घटा दूं तो ये संख्या दो तीन पाँच से विभाजित होगी। हाँ जी, आप बोल रहे हैं बिल्कुल सर, ऐसे हो सकता है। तो आप एक एक घटा लीजिए, घटाने पर ये कितना आ जाएगा, आपने कहा वन ज़ीरो नाइन ज़ीरो, घटाने पर ये कितना आ जाएगा वन ज़ीरो टू ज़ीरो, घटाने पर ये कितना आ जाएगा, इसको पहले रफ कर लेते हैं, वन सेकेंड वेट कीजिए। अगर हम इसको रफ करेंगे, घटाने पर कितना आ जाएगा, आपने कहा एक हज़ार आ जाएगा, घटाने पर कितना आ जाएगा, ये एक हज़ार चालीस आ जाएगा। अब ये बताइए, ये जो नंबर्स आ रहे हैं एक को कम करने पर किससे कटने चाहिए, दो तीन पाँच से। दो क्या कहता है, अगर पीछे का अंक अगर आता है दो चार छः आठ जीरो तो मुझसे कट जाएगा। पाँच क्या कहता है, पाँच कहता है अगर पीछे जीरो आता है या पाँच आता है तो मुझसे कट जाएगा। और तीन क्या कहता है, तीन कहता है अगर इकाई के एक्चुअल में तीन कहता है कि अंकों का योगफल अगर तीन से कटता है वो मुझसे कट जाएगा। मुझे बताओ, अंकों का योगफल करो, एक और नौ दस हो रहा है, क्या तीन से कटेगा? नहीं कटेगा, ये आंसर नहीं हो सकता, हटाओ इसको। एक और दो तीन हो रहा है ना, ये कट जाएगा, आंसर रखो इसको। एक नहीं कटेगा, हटाओ इसे। एक चार पाँच नहीं कटेगा, हटाओ इसे, आंसर क्या हमारा ये, चलो हटाओ। क्वेश्चन नंबर सेकंड, इसका ऑप्शन है सेकंड। चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन पर, क्या कहता है, यानी कि हल नहीं करना आपको, आपको उड़ाना है क्वेश्चन बस। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, फोर्थ क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। चलिए चौथा प्रश्न, चौथा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर कैसा दिखाई दे रहा है आपको देख लीजिए। चौथा प्रश्न, पता है प्यारा सा क्वेश्चन है चौथा, क्या कहता है आपसे देखिए, ये कहता है नाइन पॉइंट जीरो आठ घंटे को आपको चेंज करना है, घंटे में, मिनट में और सेकंड में। कैसे चेंज करेंगे चलिए आज सिखाता हूं मैं। देखिए इसको चेंज करना है आपको किसमें, घंटे में। पहली बात तो बोला है इसने घंटे में चेंज करो, चलो सुन ली इसकी हमने। फिर इसने बोला है कि भाई साहब इतने से पेट नहीं भरेगा, मिनट में भी चेंज कर दो, चलो सुन ली हमने इसकी। फिर कह रहा है इतने से पेट नहीं भरेगा, आप साथ में सेकंड में चेंज कर दो, चलो सुन ली हमने इसकी। अब कैसे करना है देख लीजिए आप। पहली बात तो देखिए, मैं अगर इसको प्रतिशत में पढ़ना चाहूँ तो आपको क्लियर करा दूँ, नौ घंटा तो पूरा है, यहाँ नौ घंटे तो पूरे हैं, यहाँ पर मिनट का देखिए कितना है, मिनट का आठ प्रतिशत भाग है। इसको अगर मैं तोड़ूं, कैसे तोड़ सकता हूँ, नौ प्लस पॉइंट जीरो एट, और पॉइंट जीरो एट को मैं अगर तोड़ूं तो पॉइंट हटाऊंगा तो नीचे सौ लगाऊंगा, और आठ बट्टे सौ को क्या लिखते हैं, आठ प्रतिशत, क्या लिखते हैं, आठ प्रतिशत। तो मैं ये कह सकता हूँ ना, मैं ये कह सकता हूँ ना कि यहाँ पर जो मिनट दी गई है, मिनट होती है साठ, साठ की कितनी मिनट दी गई है, आठ प्रतिशत। कैलकुलेशन कर लीजिए, छः अट्टे आपने बोला अड़तालीस, चार सौ अस्सी आएगा, प्रतिशत का पॉइंट लगा देंगे। आपको ये क्लियर हो रहा है, आपको ये क्लियर हो रहा है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर सिर्फ हमें चार मिनट मिल जाएंगी। कितनी मिनट मिल जाएंगी? चार मिनट। और यहाँ पर पॉइंट अस्सी बचेगा। पॉइंट अस्सी का मतलब होता है अस्सी प्रतिशत बचेगा, अस्सी प्रतिशत बचेगा, अस्सी प्रतिशत बचेगा, वह बचेगा एक मिनट का भाग। कहने का मतलब ये है सेकंड में आंसर निकालना है, तो यहाँ पर अस्सी प्रतिशत मिनट बची है, यानी कि एक मिनट का अस्सी प्रतिशत बचा है, तो एक मिनट साठ सेकंड के बराबर होती है। निकाल लीजिए, आठ छिंग अड़तालीस, दो जीरो से आप प्रतिशत को खा गए, आठ छिंग अड़तालीस। फाइनली कुछ ऐसा आंसर आपको दिखाई देगा, नौ घंटे चार मिनट अड़तालीस सेकंड, और आप टिक मार के भाग जाओगे और आंसर कह दोगे कि भाई साहब हमारा आंसर आ चुका है। चलिए क्वेश्चन नंबर करते हैं हम फिफ्थ, क्या कहता है, तो आपको समझ में आ रहा होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या कहता है आपसे, पहले तो आपके स्क्रीन पर लगाते हैं। देखिए मैंने एक और क्वेश्चन ले लिया है, वही लगातार पेपर में आया है, ये भी एक फरवरी 2021 NTPC CBT 1 का प्रश्न है, तो मुझे लगता है आपके लिए आइडियल क्वेश्चन है ये सारे। ये कहता है 1.85 घंटे को आपको चेंज करना है, किस में चेंज करना है? वही घंटे में, वही मिनट में, वही सेकंड में। कैसे करेंगे अभी बताया। ये घंटा तो कंप्लीट है, एक घंटा कंप्लीट है, कोई दिक्कत नहीं। आपको पता है पॉइंट एट्टी फाइव, यहाँ पर ये मतलब है कि यहाँ एक घंटे का पिचासी प्रतिशत मिनट है, एक घंटे का पिचासी प्रतिशत मिनट है, एक घंटे का पिचासी प्रतिशत मिनट है। एक घंटे मिनट कितनी होती है? आपने कहा साठ, तो साठ का पिचासी प्रतिशत मिनट है। कैलकुलेशन कर ले, हाँ जी कर लेते हैं। जीरो से आप जीरो काट देंगे, छः पंजे तीस की जीरो, कैरी कितनी तीन, छः अट्ठे अड़तालीस और तीन, आप कह देंगे भाई साहब ये आ रहा आपका पाँच सौ दस, जीरो से जीरो कट जाएगा, यहाँ आ जाएगा इक्यावन मिनट। अब देखिए अच्छे से देखिए, कुछ बच नहीं रहा आगे, पॉइंट में कुछ बच नहीं रहा, तो क्वेश्चन यही खत्म है, आंसर आ जाएगा एक घंटे इक्यावन मिनट। चलिए, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड है। चलिए क्वेश्चन नंबर करते हैं हम कौन सा, सिक्स, और सिक्स हमसे क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स हमसे क्या कहने की कोशिश करता है, चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे क्या कहने की कोशिश करता है, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है सिक्स। कहता है पांच अंकों की वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो बारह, बाईस, बयालीस, पचपन से पूरी तरीके से विभाज्य हो जाती है। किस किस से? बारह, बाईस, बयालीस और पचपन से पूरी तरीके से क्या कट, कट जाती है, कहने का मतलब ये है। अब देखिए ऑप्शन, पहला ऑप्शन नौ नौ जीरो दो पाँच, दूसरी नौ सात जीरो दो जीरो। तीसरा ऑप्शन क्या कह रहा है? नौ चार जीरो एक जीरो। चौथा ऑप्शन क्या कह रहा है? नौ छः जीरो पाँच जीरो। मुझे एक बात बताने की कोशिश कीजिए कि भाई ये जो बड़ी से बड़ी पांच अंकों की संख्या है बारह, बाईस, बयालीस, पचपन से कटती है। आप मुझे एक बात बताइए कि अगर कोई भी संख्या बारह से कटती है तो वह तीन गुणा चार से भी कटेगी, तीन गुणा चार से भी कटेगी। आपने कहा हाँ जी। चार कहता क्या है? चार कहता है पीछे के दो अंक अगर मुझसे कट जाएं, पीछे के दो अंक मुझसे कट जाएं तो वह संख्या क्या होती है? मुझसे कट जाती है पूरी की पूरी। क्या ये चार कट रहा है? आपने कहा नहीं। क्या ये कट रहा है? आपने कहा हाँ। ये कट रहा है? आपने कहा नहीं। ये कट रहा है? आपने कहा नहीं। चलो आंसर ये हो गया, हटाओ। क्वेश्चन नंबर करते हैं हम कौन सा? ये हो गया हमारा सिक्स। क्वेश्चन करते हैं सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर सेवन आपको कुछ ऐसे दिखाई देता है। वह संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 5824 से घटाए जाने पर, यानी कि 5824 में से वह संख्या घटा दीजिए, मान लीजिए वह संख्या x है, तो प्राप्त संख्या किससे किससे कट जाती है? 20, 28, 36 और 48 से। अब मैं आपको शॉर्टकट बताता हूँ, क्लियर। ऑप्शन क्या है? Seven eight six, seven eight four, seven eighty, seven eighty two. करना नहीं है आपको, कैसे करना है बताता हूँ। अगर पाँच आठ दो चार, पाँच हज़ार आठ सौ चौबीस में से कोई भी संख्या घटाते हैं तो वह इनसे कट जाती है, बीस, अट्ठाईस, छत्तीस, अड़तालीस। मुझे एक बात बताइए, अगर वह छत्तीस से कटेगी तो नौ चौक छत्तीस से कटेगी, और नौ से कटेगी तो नौ कहता क्या है कि अंकों का योगफल अगर नौ से कट जाता है तो वह संख्या भी नौ से कट जाएगी। कहने का मतलब ये है, कहने का मतलब ये है कि अंकों के योगफल से सवाल को निकाल सकते हैं। इसके अंकों का योगफल क्या है आप मुझसे कहेंगे, देखिए अच्छे से, चार और पाँच नौ अट गया, आठ और दो दस, तो मैं अंकों का योगफल से आंसर निकाल रहा हूँ। दस में से x गया बराबर कितना आ रहा है नौ, दस में से x गया बराबर कितना आ रहा है नौ, x का मान निकालूंगा तो दस में से नौ जाएगा एक आएगा, यानी कि अंकों का योगफल एक आना चाहिए, आंसर वही हो जाएगा। क्या एक आ रहा है देखना, सात आठ पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस होता है दो और एक तीन, नहीं आ रहा, हटाओ। सात आठ पंद्रह चार उन्नीस, उन्नीस मतलब उन्नीस मतलब क्या होता है एक और नौ दस, दस में एक और जीरो, देखिए बताता हूँ, यहाँ सात और आठ पंद्रह चार उन्नीस, उन्नीस का मतलब होता है एक और नौ दस, दस में यानी कि एक आ रहा है, यानी कि ये होगा। सात और आठ पंद्रह, पंद्रह में एक और पाँच छः बिल्कुल नहीं होगा। सात और पंद्रह, पंद्रह और दो सत्रह, एक और सात आठ नहीं होगा। ऑप्शन हमारा कौन सा करेक्ट है यहाँ पर? सेकंड ऑप्शन करेक्ट है, बस हो गया, करना ही नहीं है हल। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर एट क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं।
Question number eight देखते हैं क्या बोलता है। क्वेश्चन नंबर एट आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा आपको। देखिए बहुत प्यारा क्वेश्चन है, सच बताऊं क्या प्यारा क्वेश्चन है, देख तो लो। ए का बी से अनुपात क्या है, एक्स अनुपात बारह। बी का सी से अनुपात क्या है, बोल रहा है चार अनुपात बाईस। ए का सी से अनुपात क्या है, बोल रहा है पाँच अनुपात तीन। पता है क्या पूछ रहा है, तो एक्स अनुपात वाई बताइए। देखो अच्छे से देखना, यहाँ पर आपको चेहरे एक समान दिखाई दे रहे हैं। आप कहेंगे हाँ जी हमको दिखाई देते हैं। किस किस के चेहरे एक समान है, यहाँ बी का चेहरा एक समान है तो समान कर लीजिए। यहाँ बी का मान कितना है, आपने कहा बारह, यहाँ बी का मान कितना है चार। क्या करेंगे, समान कर लेंगे। तो क्या कर देंगे, यहाँ पर तीन का गुणा कर देंगे जिससे बारह बन जाए। अगर तीन की बर्फी खिलाई है तो दोस्त को ना खिलाओगे, बिल्कुल खिला दो। क्लियर। तो ये हो गया थ्री वाई, कितना हो गया थ्री वाई। अब नीचे आ जाइए एक स्टेप। अब ये सेटिस्फाइड हो गए, अब ये सेटिस्फाइड हो गए। कहने का मतलब अगर एक में परिवर्तन होगा तो तीनों रेशियो में होगा। ठीक है, आगे चलते हैं। यहाँ देखिए ए और सी में से कोई उपस्थित है ऊपर, आपने कहा हाँ जी ए भी है और सी भी है, तो किसी से भी कर लीजिए, आप ए से कर लीजिए। ए का मान यहाँ कितना है, आपने कहा एक्स, और ए का मान यहाँ कितना है, आपने कहा पाँच। कोई दिक्कत है तो बोलो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे तो सेम करना पड़ेगा, ए का मान यहाँ एक्स है, यहाँ कितना है पाँच है, सेम कर लीजिए। तो एक्स का गुणा इसमें करना पड़ेगा, तो एक्स का गुणा इसमें भी करना पड़ेगा, पाँच का गुणा इसमें करना पड़ेगा तो पाँच का गुणा इसमें करना पड़ेगा, और इनके साथ ये भी है, पाँच का इसमें तो पाँच का इसमें, पूरा सेटिस्फाइड हो गया। फाइनली एक्स अनुपात वाई बताना है। अब सुनना अच्छे से, ए को समान कर लिया, बी को समान कर लिया, अब सी रह गया। यहाँ सी का मान कितना है, आपने कहा देखिए पंद्रह बाई, और यहाँ सी कितना है अच्छे से देखना थ्री एक्स, और आपस में ये क्या है बराबर है क्योंकि वैल्यू तो एक ही है। तीन से पंद्रह कटेगा पाँच बार, तो x का मान डायरेक्टली आ जाएगा पाँच यूनिट और y का आ जाएगा एक यूनिट, और ये इन दोनों में अनुपात है पाँच अनुपात एक, जो कि ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट करते हैं, जो कि कौन सा है, नौवां प्रश्न है। ये क्वेश्चन अच्छा था रेशियो का, डायरेक्ट नहीं था, बहुत कुछ किया गया है क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। तो आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर नाइन आपको दिखाई देता है, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन। तो इतना प्यारा क्वेश्चन तो मैंने कभी देखा ही नहीं है। क्या कहता है, एक वृत्त का क्षेत्रफल, क्या होता है वृत्त का क्षेत्रफल, आपने कहा पाई आर स्क्वायर।
एक वृत्त का क्षेत्रफल एक वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर है। वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है? भुजा का स्क्वायर यानी कि ए स्क्वायर, और आपस में क्या है? ये बराबर है। आगे वृत्त की परिधि और वृत्त का परिमाप, अच्छे से सुनिएगा। वृत्त की परिधि होती है टू पाई आर, और वृत्त का परिमाप, वृत्त का परिमाप क्या होता है? वृत्त की परि-, परिधि और वृत्त का परिमाप, वर्ग का परिमाप होगा, ये गलत लिखा हुआ है। वर्ग का परिमाप होता है फोर ए, उसमें गलत लिखा हुआ है, त्रुटि है। वर्ग का परिमाप का अनुपात ज्ञात कीजिए, ये अनुपात निकालना है। कैसे निकालेंगे मैं बताता हूँ आपको, देखिए अच्छे से। मुझे एक बात बताइए, ए और आर में मैं रिश्ता निकाल लूँ, कैसे निकालूंगा? दोनों तरफ, दोनों तरफ अगर मैं अंडरूट कर दूँ, कोई दिक्कत? आप कहेंगे नो दिक्कत। चलिए, तो ये फंस जाएगा अंडरूट में पाई, और ये स्क्वायर से अंडरूट कर जाएगा आर के लिए बाहर, यहाँ स्क्वायर से अंडरूट कर जाएगा ए बचेगा। फाइनली मैं कह सकता हूँ ए के स्थान पर मैं वैल्यू रख सकता हूँ, अंडरूट पाई अलग आर है तो मैं रख दूंगा यहाँ पर टू पाई आर फोर, और ए के स्थान पर ही रख दूंगा अंडरूट पाई और आर, जिससे आर से आर हमारा ख़त्म। क्लियर है ना? दो से ही कट जाएगा दो बार, और आएगा पाई अनुपात दो अंडरूट पाई। आपको पता है पाई का मतलब होता है एक घात और अंडरूट पाई का मतलब होता है आधी घात। मुझे एक बात बताइए, आधार समान है तो भाग में घातें घट जाती हैं, तो पाई के एक घात में से पाई की आधी घात गई, बचेगी कितनी? आधी घात, तो पाई की आधी घात बचेगी। अनुपात कितना है? दो। यही इसका अभिष्ट आंसर है, देख भी सकते हो, ऑप्शन सेकंड सही है। तो लिखने में दिक्कत आ गई थी क्वेश्चन में, कोई दिक्कत नहीं, आप सही कर लेना। क्वेश्चन नंबर दस, बाकी तो हम हैं ही हैं सही करने के लिए। क्वेश्चन नंबर दस क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर दस क्या कहने की कोशिश करता है, देख लेते हैं। पहले आपके स्क्रीन पर लगाते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। क्या कह रहा है? अब से छः साल बाद कीर्ति की आयु, अब से छः साल बाद कीर्ति की आयु उसके भाई कुणाल की आयु के दुगना होगी। ये कीर्ति है, ये कुणाल है। फिर कहता है किंतु चार वर्ष पहले, किंतु चार वर्ष पहले, यहाँ मैं पहले को माइनस से रिप्रेजेंट करता हूँ, बाद को फ्यूचर को प्लस से। किंतु चार वर्ष पहले उसकी आयु उस समय की कुणाल की आयु से चार गुनी थी। लो भाई चार गुनी थी, कोई दिक्कत नहीं। फिर हमसे क्या कह रहा है, कुणाल की वर्तमान आयु क्या है? कुणाल की वर्तमान आयु यानी कि इसकी निकालनी है, वर्तमान निकालनी है। अब ध्यान रखना। मुझे एक बात बताइए, यहाँ गैप कितने का है इनकी आयु में, तो अलग अलग जुड़ जाते हैं, प्लस का है माइनस का है, गैप के लिए जुड़ जाएंगे, तो यहाँ अंतर आएगा दस का, दस दस। लगा दीजिए क्रॉस प्रोडक्ट मेथड, दो एकम दो, चार एकम चार, चार में से दो गए दो, ऊपर का फर्क दो, नीचे का फर्क देख लो, चार ढाई चालीस, दस एकम दस, चालीस में से दस गए तीस, कोई दिक्कत ही नहीं है आपको, कंफर्म। दो के पहाड़े में तीस कितने बार आता है? पंद्रह बार आता है। आपने कहा कोई दिक्कत ही नहीं है, यहाँ पर पंद्रह रख दीजिए। कुणाल की आयु पंद्रह बरस आ जाएगी, कितने साल बाद? छः साल बाद। वो वर्तमान की पूछ रहा है, तो आपको छः साल कम करने पड़ेंगे, छः साल कम कर लीजिए। फाइनली कुणाल अभी नौ साल का होगा, जो कि ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट करते हैं, जो कि है ग्यारहवां। तो ग्यारहवां प्रश्न क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। ग्यारहवां प्रश्न क्या कहने की हम लोग क्या कहता है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, अच्छे से देख लेते हैं। कहता है दो ट्रेन जो क्रम से 136 मीटर और 185 मीटर लंबी है। आपको पता है पहली ट्रेन कितनी लंबी है? 136 मीटर, और दूसरी ट्रेन कितनी लंबी है? 185 मीटर। कहने का मतलब दो ट्रेन है। होता क्या है, एक दूसरे की ओर आ रही है। देखिए कैसे आती है, ये ट्रेन ऐसे आ रही है, ये ट्रेन ऐसे आ रही है, एक दूसरे की ओर आती है और ये फिर मिलती हैं। चलिए मिल गई। मिलने के बाद ध्यान रखना, पहली ट्रेन की गति 70 किलोमीटर है, पहली ट्रेन की गति 70 किलोमीटर प्रति घंटा है, इतनी स्पीड से आ रही है। दूसरी ट्रेन की गति है पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से आती है। और पता है आपको, मिलने के बाद, अब देखिए कॉन्सेप्ट, मिलने के बाद दोनों ट्रेन कितने समय में एक दूसरे को पार कर लेंगे? मिलने के बाद दोनों ट्रेन कितने समय में, समय कितना लगेगा मुझे बताओ? समय वही तो लगेगा, एक दूसरे को तो पार करना है, तो एक दूसरे को पार करेंगे तो एक दूसरे का डिस्टेंस कवर करेंगे, इसका डिस्टेंस और इसका डिस्टेंस, तो सीधी बात है समय लगेगा, समय लगेगा। समय बराबर होता है दूरी बटे चार। दूरी किसकी होगी? दोनों ट्रेनों की होगी, सीधी सी बात है। तो दोनों ट्रेनों की, पहली ट्रेन की दूरी कितनी है? 136, दूसरी कितनी है? 185, दूरी जुड़ जाएंगी। और आपको पता है जब आपने देखा होगा ऐसे एक्सीडेंट होता है तो एक्सीडेंट में चाल जुड़ जाती है। तो पहले की चाल कितनी है? 70, दूसरे की पैंसठ, 70 और पैंसठ कितना? 135 किलोमीटर प्रति घंटे से। चलो कैलकुलेशन कर लेते हैं। फाइनली पाँच छः ग्यारह की एक हासिल बची एक, आठ तीन ग्यारह, एक बारह की दो हासिल बची एक, और एक और एक दो और एक तीन, तीन सौ इक्कीस बट्टे एक सौ पैंतीस। पर आपको ये पता होना चाहिए यहाँ पर ये जो डाटा है ना, ये किलोमीटर प्रति घंटे में है और ये डाटा ये मीटर में, चेंज कर लो। पाँच बट्टे अठारह, काटा पीटी, पहली बात तो यहाँ काटा पीटी हो नहीं पाएगी क्योंकि यहाँ कट नहीं रहा, अपनी तरफ से जीरो मान लो इसको, एक को जीरो मान के हम काट सकते हैं। कैसे काटेंगे देखिए, पाँच से काट लीजिए, पाँच से कितना कटेगा देखो, पाँच छः के तीस, बचा कितना बीस, पाँच चौक बीस, आ गया सिक्सटी फोर बार। अब यहाँ मैं काटने की कोशिश करूँ तो इससे ये कट रहा है क्या, ये चेक कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं, मैं आपको बताता हूँ। जोड़ना इन दोनों को, आठ और एक नौ, जोड़ना इनको पाँच और तीन और एक, ये भी नौ होता है, यानी कि नौ के पहाड़े से कट जाएंगे। नौ दूनी अठारह, नौ एक कम नौ, तेरह में से नौ के चार बचेंगे, नौ पंजे पैंतालीस, कट गया ना। फाइनली क्या दिखाई दे रहा है आपको? आपको दिखाई दे रहा है चौंसठ दूना एक सौ अट्ठाईस बट्टे में पंद्रह, भाग लगा देना, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, जैसे अट्ठे आ जाएगा ऑप्शन देख लेना, आठ पॉइंट कुछ आएगा, आठ point five six second answer है इसका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि है बारहवां प्रश्न। समझ में आया होगा आपके, बारहवां प्रश्नों के साथ हम चलते हैं आगे। तो रब कर देते हैं इसको पहले तो, और क्वेश्चन नंबर बारह करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर बारह कहने की क्या कोशिश करता है, पहले तो स्क्रीन पर देख लेते हैं क्या कहता है। एक प्यारा सा क्वेश्चन है, पता है आपसे कहता क्या है? कहता है एक ब्यूटिशियन की आय में उसका वेतन और सेवाओं से मिलने वाली बख्शीश शामिल है, यानी कि उसकी इनकम क्या है। क्वेश्चन नंबर बारह, एक ब्यूटिशियन की आय क्या है? उसकी आय है, पहली तो बात उसे वेतन मिलता है और साथ में उसे बख्शीश मिलती है। कुल मिला के उसका वेतन किन दोनों चीज़ों से बनता है? वेतन से और बख्शीश से। अगर वेतन और बख्शीश मिला दी जाए तो इनकम मिल जाएगी उसे। फाइनल बात ये है। बोलते क्या है यहाँ पर, यह विशेष सप्ताह के दौरान यदि उसकी बख्शीश, यदि उसकी बख्शीश उसके वेतन का पाँच बटे चार है, तो वेतन का किससे तुलना हो रही है? वेतन से। तो वेतन अगर चार यूनिट है तो उसकी बख्शीश कितनी हो जाएगी? पाँच यूनिट। मुझे एक बात बताइए, अच्छे सुनिए, बख्शीश पाँच है, वेतन चार है, बख्शीश पाँच है, वेतन चार है, आय कितनी होगी? चार और पाँच नौ होगी ना। पता है आपसे क्या पूछा है? तो उसकी आय का कितना अंश उसकी बख्शीश से आया है? तो बख्शीश से आया है पाँच, किससे, किससे तुलना करा रहे हैं? उसकी आय से। तो आय कितनी है? नौ। आंसर पाँच बट्टे नौ, बस हो गया। यानी कि ये कह रहा था कि बख्शीश से जितना भी मिला है वो आय का क्या भाग है, तो आय कितनी है? नौ। तो नौ में से कितना मिला है? पाँच भाग। यही आंसर हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट करते हैं, जो कि क्वेश्चन नंबर तेरह है। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह आपसे क्या कहने की कोशिश करता है देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह पता है क्या कहता है? कहता है यदि एक पहिए की त्रिज्या आठ प्रतिशत वृद्धि कर दी जाए, एक पहिया लिया उसकी त्रिज्या बढ़ा दी जाए आठ प्रतिशत, तो पुराने पहिए और नए पहिए द्वारा सौ मीटर की दूरी तय करने में चक्रों में क्या फ़र्क पड़ेगा? चक्रों का अनुपात बताइए। मुझे एक बात बताइए, दोनों के लिए डिस्टेंस तो सौ मीटर है दोनों पहियों के लिए, चाहे वो पुराना हो चाहे वह नया हो, अगर डिस्टेंस समान है तो हम आपको बता दें दूरी बराबर होता है, दूरी बराबर होता है। अगर मैं पहिए की बात करूं तो टू पाई आर दूरी तय करता है पहिया, कितने चक्कर में? एक चक्कर में। और एन चक्कर में, वह संपूर्ण डिस्टेंस कवर करता है जितना कि उसे चलना है। एन यहाँ पर कोई भी, कोई भी चक्कर हो सकते हैं, चार चक्कर, पाँच चक्कर, छः चक्कर। तो एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला ये बनता है डिस्टेंस का। अगर पहिया घूमता है ना, तो पहिया घूमने का जो स्टैंडर्ड फॉर्मूला बनता है वो बनता है डिस्टेंस बराबर टू पाई आर गुणा एन। एन यहाँ चक्करों की संख्या है, आर यहाँ पहिए की त्रिज्या है कि कितना बड़ा पहिया है, और यहाँ डी मतलब डिस्टेंस है कि वो कितनी दूरी कवर करेगा। अब बात यह है, दूरी ये कह रहा है कि दोनों पहियों के लिए समान है। अगर ये कांस्टेंट है, ये समान है, जब कोई भी चीज़ कांस्टेंट होती है तो अगर जो चीज़ गुणा में होती है वह एक दूसरे की उलट होती है, यानी कि आर उल्टा होगा एन के, आर उल्टा होगा एन के, और एन उल्टा होगा आर के, यानी कि त्रिज्या उल्टी होगी चक्करों से और चक्कर उल्टे होंगे त्रिज्या के। चलो तो पता है क्या कह रहा है, उसकी त्रिज्या आठ प्रतिशत बढ़ा दी जाए। आठ प्रतिशत होता है चार के पहाड़े में आठ कितने बार आता है, आपने कहा दो बार, और सौ कितने बार आता है, आपने कहा पच्चीस बार। तो दो बट्टे पच्चीस बढ़ा दी जाए। कहने का मतलब पहले अगर त्रिज्या पच्चीस थी, त्रिज्या पहले कितनी थी, पच्चीस थी, पच्चीस में दो बढ़ाना सत्ताईस हो गई। तो पता है क्या पूछ रहा है, उसके चक्कर कैसे हो जाएंगे, तो चक्कर तो उल्टे होते हैं इसके। अगर त्रिज्या पच्चीस से सत्ताईस हो रही है तो चक्कर हो जाएंगे सत्ताईस से पच्चीस। आ गया आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर पहला सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट करते हैं, जो कि चौदहवां है। क्वेश्चन नंबर चौदहवां क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदहवां आपकी स्क्रीन पर आ रहा है और क्या कहने की कोशिश करता है देखो। दो सम बहुभुज की भुजाओं की संख्या समान है, भुजाएं समान है। यदि भुजाओं की लंबाई में अनुपात तीन अनुपात पाँच है, भुजाओं की लेंथ में अनुपात कितना है, तीन अनुपात पाँच है, तो पूछ रहा है उनके क्षेत्रफल में क्या अनुपात होगा। ध्यान रखना, भुजाओं का स्क्वायर कर देते हैं तो ही क्षेत्रफल बन जाता है, तो क्षेत्रफल का इसका स्क्वायर कर देना नौ अनुपात पच्चीस होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट करते हैं, जो कि पंद्रहवां है। पंद्रहवां प्रश्न क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है और देखिए क्या कहने की कोशिश करता है। प्यारा क्वेश्चन है ये भी। ये कहता है अगर दो एक्स प्लस वाई माइनस तीन बराबर जीरो है तो निकालना है आपको आठ एक्स क्यूब प्लस अठारह x y plus y cube minus सत्ताईस, इसका मान निकालना है। हिट एंड ट्रायल लगा लो। हिट एंड ट्रायल क्या होता है, मैं एक्स और वाई के स्थान पर ऐसा कौन सा मान रखूं जिससे समीकरण का मान जीरो हो जाए। तुम कहोगे सर एक्स का मान भी एक रख लो, वाई का मान भी एक रख लो। ऐसा करने पर हुआ क्या है, दो गुणा एक्स का मान एक रखा है, वाई गुणा वाई का मान एक रखा है। फाइनली दो एक कम दो और एक, यहाँ तीन, और तीन में से तीन जाएगा, जीरो आ रहा है, तो ये तो सेटिस्फाइड हो रहा है, सेटिस्फाइड हो रहा है। इसका मतलब यहाँ x का मान कितना है एक और y का भी एक, तो रख दीजिए x का मान एक तो ये हट गया, x और y का मान एक एक ये भी हट गया, y का मान एक तो ये आ गया। फाइनली यहाँ देखिए आठ और अठारह छब्बीस एक सत्ताईस और सत्ताईस में सत्ताईस जाएंगे, आंसर आएगा जीरो, हो गया। ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह। सोलह आपसे क्या कहने की कोशिश करता है ये देख लेते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह ये कहता है कि भाई पॉइंट पच्चीस, one point two four, zero eight eight two और टू पॉइंट, यहाँ लिख दूँ टू पॉइंट सिक्स सेवन को आरोही क्रम में लगाइए। आरोही क्रम होता है बढ़ता हुआ क्रम, यानी कि सबसे छोटा उससे बड़ा उससे बड़ा उससे बड़ा। तो सबसे छोटा क्या है? सबसे छोटा ज्ञात करने के लिए मैं तो सिर्फ एक ही बात कहूँगा आपसे, पहले तो आप पूर्णांक नंबर देखिए, क्लियर। पहले तो आप पूर्णांक नंबर देखिए। पूर्णांक का मतलब ये है कि पॉइंट के लेफ्ट हैंड साइड में देखिए, यहाँ क्या है एक, यहाँ क्या है दो, तो ये तो बड़े होंगे भाई एक और दो, और यहाँ क्या है ज़ीरो, यहाँ क्या है ज़ीरो। तो मैंने कहा ये तो छोटे होंगे, एक और दो तो बड़े हैं और जीरो छोटे छोटे हैं, और हमें सबसे आगे छोटा ही लगाना है। अब इन दोनों में कौन सा छोटा है? तो इन दोनों में आप देखिए पॉइंट के बाद इधर देखने लग जाइए, पॉइंट के बाद इधर देखने लग जाइए, पॉइंट के बाद क्या आ रहा है जीरो, और पॉइंट के बाद क्या आ रहा है दो। जीरो छोटा है या दो छोटा है? आपने कहा जीरो, तो सबसे आगे आएगा ये zero point zero eight eight two, उसके बाद आएगा ये, क्लियर। और यहाँ आंसर आ चुका है। देखिए सिर्फ चौथे ऑप्शन में zero point zero eight eight two आ रहा है, यानी कि आप चौथे ऑप्शन पर टिक कर देंगे। आगे चलते हैं और क्वेश्चन नंबर करते हैं सत्रहवां। सत्रहवां प्रश्न आपसे क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। सत्रहवां प्रश्न क्या कहता है, सत्रहवां प्रश्न देख लेते हैं हम लोग। देखिए क्या कहता है, प्यारा सा क्वेश्चन है। दो संख्याओं का लासा और मासा का गुणनफल, लासा और मासा का जो गुणनफल है वह 24 के बराबर है। दोनों संख्याओं का अंतर, दोनों संख्याओं का अंतर, पहली बात तो मैं तुम्हें क्लियर करा दूं, होता क्या है, होता यह है कि कभी भी लासा और मासा चैप्टर में संख्या होती है पहली एच एक्स, दूसरी होती है एच वाई। पहली संख्या होती है एच एक्स, दूसरी होती है एच वाई। अब इन दोनों में आपको मैं बता दूं, लासा होता है, इन दोनों का लासा निकालेंगे ना हम लोग, तो लासा होता है एच एक्स वाई और मासा होता है एच, और इन दोनों का अगर गुणा करें तो आ जाएगा एच स्क्वायर एक्स वाई, जो कि कितने के बराबर है, चौबीस के बराबर है, जो कि कितने के बराबर है, चौबीस के बराबर है। कोई दिक्कत नहीं है। बोला क्या है, इन दोनों संख्याओं में अंतर, अंतर का मतलब क्या होता है, H X minus H Y, इन दोनों संख्याओं में अंतर देखिए किसके बराबर है, दो के बराबर है। एक बात बताइए, यहाँ पर आपके पास ये वैल्यू है, आपके पास ये वाली वैल्यू है, इसके नीचे लिख लेता हूँ मैं चौबीस, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। फाइनली मुझे एक बात बताने की कोशिश करें, मैं कुछ फैक्टर करता हूँ यहाँ पर। क्या फैक्टर करता हूँ देखो आप लोग, इसके मैं ऐसे फैक्टर करता हूँ, इसको मैं तोड़ लूँ, बारह दूनी चौबीस, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब मुझे एक बात बताओ अच्छे से, यहाँ x और y आ रहा है, यहाँ h आ रहा है, h आ रहा है, यहाँ एच स्क्वायर आ रहा है, इसका मतलब मुझे h का मान जो भी मिलेगा वह दो घात के टर्म्स में होना चाहिए। क्या बारह दो घात के टर्म्स में? नहीं। मैंने कहा इसको और तोड़ लेते हैं, इसको तोड़ लेता हूँ मैं चार तिया, अब चार को लिख सकता हूँ दो की पावर दो, यहाँ पे देखिए h की पावर दो, तो चार को लिख सकता हूँ दो की पावर दो, और यहाँ बचेगा तीन दूनी छः। फाइनली एक बात देखिए, दो की पावर दो, दो की पावर दो, कोई दिक्कत तो नहीं। और यहाँ पे देखिए इनका मैं अंतर कर रहा हूँ तो इसको मैं लिख सकता हूँ दो गुणा एक, दो गुणा एक, तो यहाँ पर दो कॉमन आ गया। देखिए दो एच का मान आ गया, दो एच का मान आ गया, और यहाँ पे भी एच स्क्वायर का मान दो की घात दो है, तो एच का मान कितना आ गया मेरा दो। और देखिए अच्छे से एक्स और वाई का मान डिपेंड करेगा, अगर मैं ये कह दूँ गुणा करने पे छः और घटाने पर एक, तो इसको तोड़ लूँ तीन गुणा दो, तीन में से दो जाएगा तो एक ही बचेगा। फाइनली सेटिस्फाइड हो गया कि यहाँ x का मान तीन है, y का मान दो है और h का मान दो है। रखना किसमें आपको, आपको निकालना क्या है, निकालना है आपको संख्या ज्ञात कीजिए। तो संख्या पहली क्या थी भाई, पहली संख्या थी एच एक्स, तो h कितना है दो गुणा एक्स तीन छः, दूसरी संख्या है एच वाई दो गुणा दो चार, आंसर आएगा छः और चार, आंसर आएगा छः और चार, ठीक है, छः और चार, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। चलिए क्वेश्चन नंबर करते हैं अठारह, इसको हम ऑप्शन से भी कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह करते हैं। अठारह क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह, कहता है एक मीनार के शीर्ष का उन्नयन कोण, एक मीनार है इसके शीर्ष का उन्नयन कोण यानी कि नीचे से ऊपर का कोण कितने डिग्री है, 30 डिग्री है। ये कहता है मीनार की ओर 20 मीटर चलते हैं, 20 मीटर यहाँ तक चले, चल लिए, 20 मीटर चलने के बाद जो कोण था वह 60 डिग्री हो जाता है। कितने डिग्री हो जाता है, 60 डिग्री। और आपको पता है जैसे ही मीनार के पास आएंगे एंगल बढ़ेगा ही बढ़ेगा। ओके, मुझे एक बात बताइए, यहाँ 30 डिग्री का मान क्या होता है, टेन थर्टी डिग्री का मान क्या होता है, आप कहेंगे वन अपॉन रूट थ्री, और टेन साठ डिग्री का कितना होता है, आप कहेंगे रूट थ्री अपॉन वन। अब दोनों कंडीशन में टेन थीटा होता है लंब बटे आधार, ये भी होता है लंब बटे आधार। यहाँ लंब कितना है एक, यहाँ लंब कितना है अंडर तीन। अब सुनना अच्छे से, कहने का मतलब ये है इसका लंब ये एक है और इसका लंब अंडर तीन है, जबकि दोनों का लंब तो समान है ना, दोनों का लंब समान है दोनों एंगल का। इसका भी देखिए लंब ये वाला है और इसका भी देखिए ये वाला है। अगर लंब समान है तो लंब समान कर लेते हैं, यहाँ अंडर तीन है यहाँ एक है, तो यहाँ अंडर तीन का गुणा कर लेंगे और यहाँ एक का कर लेंगे तो एक का तो है ही है। फाइनली मुझे एक बात बताइए अच्छे से, अंडर तीन का जैसे आपने गुणा करा तो नीचे आ गए अंडर तीन अंडर तीन तीन और ऊपर आ गए अंडर तीन। कहने का मतलब ये है ये वाली जो लंबाई है, देखो ये जो लंब है वह अंडर तीन है और ये जो आधार है, आधार कितना आया हमारा तीन आया। देखिए ये वाला आधार तीन, ये वाला पूरा, ओके। जबकि इसका देखिए इसका आधार कितना है, इसका आधार एक है, ये वाला एक है, तीन में से एक गया दो, दो की वैल्यू कितनी है बीस, दस बार कटेगा। निकालना क्या है, मीनार की ऊंचाई, मीनार की ऊंचाई इसमें रख देंगे दस अंडर तीन, और ये क्वेश्चन का बेस्ट आंसर होगा जो कि आपको दिख रहा है ऑप्शन थर्ड।